चैनल के सभी दर्शकों को नमस्कार, जय श्री कृष्णा, प्रणाम। जब हमारी आध्यात्मिक ऊर्जा में किसी प्रकार की कोई रुकावट आती है तो हमारे हर कार्य रुक जाते हैं, हमारा भाग्य समाप्त हो जाता है। और ये सब होता है जीवन में पूर्व जन्मों के कर्म के अनुसार। उन्हीं कर्मों से जीवन में नया कर्म रेडी होता है। इसलिए क्या ऐसा करें कि नया कर्म भी बुरा ना हो, वर्तमान जीवन में भी सुख समृद्धि आ जाए। इसी के सूत्रों को समझ के जीवन को सजाने का नाम है ज्योतिष। क्या है? जैसे एक डॉक्टर किसी मरीज के रोग को, मर्ज को पकड़ के चिकित्सा कर देता है और वो मर्ज ठीक हो जाती है, ठीक इसी प्रकार जो उच्च श्रेणी का जो होता है ज्योतिषी, वो अपने मरीज के मर्ज को पकड़ के उसकी दवाई करके उसके जीवन को हरा भरा कर देता है। लेकिन कब? जब उसे इसका मर्म मालूम होगा तब। हम उसी मर्म के बारे में कुछ चर्चा करेंगे। आइए हम आपको ये बता दें, इससे पहले के वीडियो में हमने लग्न से लेकर के अष्टम घर तक राहु, चंद्रमा लग्न से लेकर अष्टम घर तक राहु का क्या प्रभाव होगा फलादेश दिया, जो कि दो पार्टों में है। अब उस दो पार्ट को आप जरूर देखिएगा। राहु चंद्रमा से गोचर में यदि आपके जीवन में कुछ परेशानियां दे रहा है, कहां पर बैठा है, तो आपको देख करके उपाय करके बड़ी सकारात्मक जीवन शैली जीने को मिल जाएगी। क्योंकि हम ये उपाय प्रायः हमारे पास लोग आते हैं तो अपने ध्यान ऊर्जा के माध्यम से बताते हैं। किसी भी पुस्तक से पढ़कर के उपाय बताए जाएं तो कभी नहीं लगता है। लाल किताब के उपाय प्रायः उल्टे ही हो जाते हैं कभी-कभी तो। तो क्या करें ऐसे में हम?
आइए हम जानते हैं तीसरे पार्ट में, जो कि नाइन्थ हाउस से लेकर बारहवें घर तक राहु केतु का प्रभाव जीवन में जातक को कितना तबाह आबाद करता है। वीडियो में अगर आपको कोई भी समस्या आती है तो आप कमेंट करके बता भी सकते हैं, हम आपके कमेंट का उत्तर देंगे समय पर। तो चलिए देखो, आपने सुना होगा कि बहुत धर्मात्मा आदमी था लेकिन वो अधर्मी हो गया। कब? जब वो सत्संग और संत के पास नहीं बैठेगा तो ऐसा होता है, लेकिन सत्संग और संत के पास बैठने में रुकावट डालने वाले भी ग्रह ही होते हैं बुरे। कोई ना कोई ऐसी संगति मिल जाएगी। तो क्यों धार्मिक व्यक्ति अधार्मिक क्यों हो जाता है? नाइन्थ हाउस जन्म कुंडली में धर्म का घर है, पिता का घर है, विद्या का घर है, देव पूजा आराधना का घर है। और यहाँ पर जब राहु बैठेगा तो क्या-क्या प्रभावित करेगा? मनुष्य के भाग्य को सबसे पहले प्रभावित करेगा। जब नवे घर में राहु अपने राशि के बल को छोड़ करके, हालाँकि इसकी राशि कोई नहीं होती राहु की, परंतु वृष राशि में राहु होता है तो उच्च बताया गया है। कन्या राशि में और मिथुन राशि में भी ये शुभ फल करता है। इन राशियों को छोड़ करके यदि किसी के नाइन्थ हाउस में राहु बैठा होगा तो फिर उसके जीवन में उतार चढ़ाव, भाग्य में उतार चढ़ाव जरूर देता है। तो चढ़ाव तो नहीं, उतार ही देता है जब बुरे राशि में बैठा होगा तो। मान लीजिए वृश्चिक राशि में आपका राहु बैठा है या मीन राशि में, धनु राशि में नाइन्थ हाउस में राहु बैठा है, तो पहला काम क्या करेगा? जब राहु की दशा आएगी और गोचर में राहु नाइन्थ हाउस में आएँगे तो पहला काम आपके भाग्य पे ठोकर लगाएगा। दूसरा, आपकी कमर की रीढ़ को कमजोर करेगा। जो भी कमर की रीढ़ का मतलब होता है कि आदमी की मजबूती आदमी के धरातल को हिला देता है। जब राहु नाइन्थ हाउस में बैठेगा तो वहाँ से विद्या, धरातल, भाग्य इन सबको हीन करेगा और पुनः राहु मस्तिष्क को छिन्न करेगा, मस्तिष्क पे अपना प्रभाव प्रतिकूल डालेगा। तो ऐसे में हम घबराएँ तो ना, बिल्कुल उपाय करके अपने आप को सही कर सकते हैं। अच्छा, क्योंकि नवे घर में बैठा हुआ राहु लग्न को देखेगा तो चित्त की वृत्ति को अशांत करेगा, सिर में पीड़ा देगा, अच्छा चोट भी दे देगा। बेमतलब में आप डिप्रेस्ड होते जाएँगे। जब नाइन्थ हाउस में बैठेगा तो आपकी जो तंत्र नलियाँ हैं शारीरिक, वो भी आपको तंग करेंगी।
अभी हम उपाय भी बताएंगे, पहले आप इसके बारे में सुन भी लें क्या क्या परेशानी आती है। अच्छा, तीसरा घर बड़ा महत्वपूर्ण है। तीसरे घर पे जातक के जीवन में उसके मित्र, बचपन के मित्र, सखा, वो अचानक साथ छोड़ देते हैं। नाइन्थ हाउस में बैठा हुआ राहु, या फिर बड़े बुरे मित्र मिल जाते हैं और इसको मदिरापान इत्यादि सिखा देते हैं, घर बर्बाद कर देते हैं। राहु अगर नवे घर में बैठा होगा तो जातक के चित्त पर, विद्या पर, पराक्रम पे, धैर्य पर बड़ा को प्रभाव डालता है। कभी-कभी बाजू तोड़ देता है, कमर की रीढ़ तोड़ देता है। और पुनः जो राहु की नवम दृष्टि है वो पुत्र भाव को और आपकी सिद्धियों को, आपके व्यापार से कमाए हुए धन को विनष्ट करने लगता है। समझ लेना कि राहु हमारा नकारात्मक है, अब इसे सकारात्मक कैसे किया जाए। नाइन्थ हाउस को मंदिर कहा गया है, गुरुद्वारा कहा गया है, धर्म घर कहा गया है। जब नाइन्थ हाउस में राहु गलत बैठा हो, मंदिर गुरुद्वारे की सफाई सेवा का नियम ले लो। मान लीजिए आपका राहु बैठा है बृहस्पति की राशि मीन में या धनु में, तो बृहस्पतिवार के दिन वहां मंदिर में जाकर सेवा सफाई और ज्योति प्रकाश करना, देसी घी का दीपक नहीं तो तिल के तेल का दीपक जलाना प्रारंभ कर दीजिए। आपको भाग्य में रुकावट आ रही होगी तो 100% लाभ होगा। अच्छा, नाइन्थ हाउस मंदिर धर्मशाला है तो वहां की सेवा सफाई करेंगे तो आपका भाग्य साफ स्वच्छ हो जाएगा ना। अच्छा, एक और चीज है, आपका जीवन चक्र रुका हुआ है तो आप एक वॉल क्लॉक लीजिए, ले लीजिए, ग्रे कलर की कोई वॉल क्लॉक लेकर के मंदिर में लगवा दीजिए। यदि आपके पास धन है, अर्थ है, और नहीं भी है तो लोग उपाय करते हैं, तो मंदिर में कोई पंखा, रॉड, मतलब जो होती है ट्यूबलाइट वगैरह, आप लगवा दीजिए, आपका भाग्य चमक जाएगा, करके देखिएगा। ये मेरे प्रैक्टिकली उपाय हैं। पुनः जब राहु नवे घर में बैठ के आप उपाय करेंगे तो लगन को भी मजबूत करेगा, तीसरे घर को, पराक्रम को भी मजबूत करेगा, शौर्य को बढ़ाएगा और पुत्र भाव को भी मजबूत करेगा। ठीक है, मंदिर में बैठे हुए भिक्षुकों को आप कुछ मिक्स चीज, मिक्स वेजिटेबल या फिर खिचड़ी इत्यादि भी आप खिलाते हैं तो बड़ा फायदा करता है। राहु का साधन, ये उपाय आप करेंगे तो लाभ देगा। ठीक है, पुनः एक काम और करें, क्योंकि राहु नवे घर में बैठेगा तो खान पान की वृत्तियों को खराब करेगा। बिल्कुल शराब, कबाब आदि बिल्कुल त्याग दे।
और भगवती चंडिका दुर्गा का कवच पढ़ें और अर्गला स्तोत्र पढ़ें। ये दो चीजें अपना लें। अब आपके जीवन शैली बदलना जाएगा तो कहना, जो आपके मित्र आपका साथ छोड़ देते थे वो आपके साथ हो जाएंगे। बिल्कुल सकारात्मक निर्णयात्मक चर्चा है ये। और पुनः आपके बच्चे जो आपका कहना नहीं मानते थे मानने लग जाएंगे। राहु की कंडीशन अगर खराब है नाइन्थ हाउस में तो। चलिए राहु को दसम स्थान पर लेकर चले और देखिए यहाँ पर क्या उपाय करना चाहिए। अगर राहु विपरीत है गोचर चंद्र लग्न से दसम स्थान पे, तो पिता और माँ का स्वास्थ्य, आपका व्यापार बहुत प्रभावित होगा। आपके पैरों में दर्द, नसों में दर्द, हड्डी का टूटना, मोच आ जाना इत्यादि भी संभावित होता है। अब देखिए, दसम स्थान को आकाश कहा गया है। आकाश अपने घर की छत। अब ऐसे में यहां पर बैठा राहु अगर नकारात्मक ऊर्जा फेंकेगा तो आपके घर में आपका वास्तु अपसेट कर देगा। आपके घर में आपका जो आंगन है वो अपसेट कर देगा। ऐसे में आप अपने ब्रह्म स्थान पे, घर पे जो ब्रह्म स्थान मध्यकाल होता है, मध्य स्थान, वहां पर कोई भारी चीज न रखें और ना ही अपने छत पे कोई जैसे जली हुई लकड़ियां या टूटे फूटे बर्तन, टूटे फूटे टायर, टूटे फूटे शीशे कई लोग रख लेते हैं, तो बिल्कुल वहां से हटा दीजिए। और आप देखिएगा उसका प्रतिफल आपको शत प्रतिशत मिलता है। कहीं ना कहीं जब राहु दसम स्थान पर बैठा होगा और उसका विपरीत प्रभाव पड़ रहा होगा तो आपकी छत पे टूटे हुए गमले, सूखी हुई तुलसी, सूखे हुए वृक्ष, कटीले वृक्ष अवश्य ही पाए जाते हैं। तो अपने छत को साफ रखें हमेशा। और पुनः जो ये है गोमूत्र, गोमूत्र ले लीजिए। गोमूत्र का छिड़काव छत के ऊपर उस वार में जरूर करें जिस राशि में आपका राहु बैठा है। मान लो मंगल की राशि मेष में या वृश्चिक में बैठा है तो मंगलवार, चंद्र की राशि में बैठा है तो सोमवार, उस वार में अपने छत की सफाई गोमूत्र के छिड़काव के द्वारा जरूर करें। इससे क्या होगा? इससे आपका कुटुंब स्वच्छ हो जाएगा। आपके जो पास पैसा आपको बार-बार फंस जाता है कहीं पर, आपकी वाणी रुक जाती है, आप बोलना कुछ चाहते हैं, आपकी जबान से कुछ निकलता है। जब आप अपनी छत साफ रखेंगे तो आपका वाणी का वर्चस्व बढ़ जाएगा, कुटुंब मिठास से भर जाएगा और मातृ पक्ष मजबूत हो जाएगा। वाहन, मकान इत्यादि में आप चैन से, आराम से घूम सकते हैं, रह सकते हैं। अब सातवीं दृष्टि से राहु बैठ करके मकान को देखता है ना, तो स्वच्छ रखिए अपने घर को। यहां बैठ करके राहु की दृष्टि शत्रु पक्ष, रोग पक्ष को भी देखती है नवम दृष्टि से। तो अगर बुरा हाल होगा तो शत्रु पक्ष उभर जाएंगे, रोग उभर जाएंगे, कर्जा बढ़ जाएगा। लॉटरी, जुआ, सट्टा बिल्कुल त्याग दें और किसी भी प्रकार का नशा सेवन बिल्कुल ना करें, नहीं तो आपका जीवन दूभर हो जाएगा। अब ऐसे में आप क्या करें, जीवित मछलियां लेकर के उनको मुक्त करवाएं किसी तालाब में, सरोवर में, खुले हुए नदी में, तो आपके राहु का प्रभाव शत्रु पक्ष इत्यादि को ठीक करेगा और आपके जीवन में रोग, ऋण आदि भी शांत हो जाएंगे। पुनः आपका चतुर्थ घर मजबूत हो जाता है। राहु के लिए आपको भगवती सरस्वती की फोटो घर में रखना चाहिए और जो आईना है, दर्पण है, इसका बड़ा प्रभाव है। एक आईना, दर्पण अपने कार्य स्थान पर, व्यापार स्थान पर लगाएं और जब जाएं तो कोशिश करें कि वैसे कच्चा दूध, कच्ची लस्सी इत्यादि से शीशे पे छींटे मारें, फेस देखें, छींटे मारें, फेस देखें, छींटे मारें, साफ कर दें। इस तरह से आप करते रहें, आपके ऊपर छाया खत्म हो जाएगी, व्यापार बढ़ने लग जाएगा। और अपने पास दो लीड लीड रखें। सिक्का होता है जो सोन सुनारों के पास मिल जाता है, आग में डालने पर वो गल जाता है, उसे सिक्का भी बोलते हैं, लीड भी बोलते हैं। वो दो गोलियां बनाकर अपने पास रखिए, ये बड़ा प्रभावशाली उपाय है। पुनः जन्म कुंडली में यदि राहु की कंडीशन अच्छी नहीं है तो गोमेद इत्यादि धारण कर सकते हैं। दसवें स्थान पर राहु का प्रभाव ये होगा, व्यापार को नुकसान ना पहुंचे इसलिए ये उपाय आप करें। ग्यारहवें स्थान पे जब राहु जाएगा तो बाजू, कंधा, लेफ्ट साइड, हार्ट फ्रैक्चर हो जाना पैरों में इत्यादि वो भी करेगा और बड़े भाई और बहनों के साथ में आपसी मतभेद हो जाएगा। यदि ऐसा हो रहा है, समझना आपके गोचर में राहु ग्यारहवें बैठा हुआ आपको खराब कर रहा है। पुत्र पुत्री बीमार हो जाते हैं, संतान नहीं टिक पाती है, गर्भ नहीं रुक पाता है, तो ऐसे में क्या करें? ऐसे में करें, एक मटका रख लें, मटके में रोजाना एक मुट्ठी आटा, दो मुट्ठी आटा डालते जाएं महीने भर में या उससे पहले वो भर जाए। उस भरे हुए मटके को किसी ऐसे विद्यार्थी को दे दें जो गरीब हो, जिसको आवश्यकता हो, ब्राह्मण हो, क्षत्रिय हो, वैश्य हो, उसकी कोई बात नहीं, पर विद्यार्थी हो। ऐसे में विद्यार्थियों को कार्बन, पेंसिल और कॉपीज इत्यादि तथा मल्टी कलर का बैग जो उसके स्कूल में यूज होता हो वो बैग लेकर के आप दे सकते हैं, जिससे आपकी संतान नहीं रुकती, पैसा नहीं रुकता, आपके संतानों से आपका विवाद रहता है तो वो ठीक हो जाएगा। देखा हुआ उपाय है ये। और जब ऐसा हो, ग्यारहवें घर में राहु बैठा हो, तो आप अष्टधातु का एक छल्ला बनवा लीजिए और लेफ्ट हैंड की बड़ी उंगली में धारण कर लीजिए। मन टिक जाएगा, धन टिक जाएगा, रिश्ते टिक जाएंगे, बड़े भाई बहनों के साथ विचार टिक जाएंगे। चूंकि पत्नी के भाव को राहु ग्यारहवें घर से बैठा हुआ नयन नवम दृष्टि से देखेगा, तो पत्नी के साथ मतभेद अगर होंगे तो वो भी मजबूत हो जाएंगे। ये केवल इतना उपाय करने से आपको फर्क पड़ेगा। पुनः एक उपाय और देख लीजिए। अपने हाथ की कलाई में कलावा जरूर बांधे रखें, बड़ी ऊर्जा मिलती है। बहुत मोटा कलावा ना बांधें, मध्यम बांधें। और बाएं हाथ से भोजन या बाएं हाथ से पानी या बाएं हाथ से किसी को कुछ न दें और न कुछ खाएं। बायां हाथ बिल्कुल त्याग दें, लेफ्ट हैंड से यूज न करें खाने पीने में। और जितना हो सके सरस्वती चालीसा पढ़ें, दुर्गा चालीसा पढ़ें और अर्गला स्तोत्र पढ़ें। आपके पास जितनी समस्याएं हैं वो सब ठीक हो जाएंगी। ये हमारा जो स्वाभाविक प्रैक्टिकल है वो बता रहा हूं, कोई पुस्तकीय ज्ञान नहीं है यहाँ पर। ईश्वर की आराधना में मन नहीं लगता है राहु की दशा में, लेकिन यदि आप शक्ति की उपासना करेंगे तो ईश्वर की आराधना में मन लगेगा और आपके पास धन टिकने लग जाएगा। क्योंकि नवम दृष्टि से पत्नी के घर को, व्यापार को और जो पार्टनरशिप है, पार्टनर, लाइफ पार्टनर, उसको खराब तो करेगा ही ना राहु ग्यारहवें घर में बैठकर। तो ये उपाय आप करें, आपको अच्छा लगेगा। राहु को बारहवें घर में लेकर के अगर देखें गोचर में, तो बारहवें घर को खर्च कहा गया है। बारहवें घर से चाचा और मामी का, छोटी मामी का विचार किया जाता है, छोटी बुआ का विचार किया जाता है। जब इन रिश्तों के साथ आपके विचार नहीं मिले और बारहवें घर में राहु बैठा है, समझ लेना आपका राहु आपको खराब कर रहा है और आपको दौड़ भाग व्यर्थ में करनी पड़ती है। आप डेली किसी काम के लिए जाते हैं, आपका कोई काम नहीं बन पाता है। क्यों? क्योंकि राहु आपका खराब है। ऐसे में राहु जब खराब होगा तो आपके पैर खराब होंगे, आपके पैर की एड़ियां फट जाएंगी, आपके चप्पल टूट जाएंगे, जूते टूट जाएंगे, छोटी मामी, छोटी बुआ और चाचा से आपका विवाद हो जाएगा।
मनमुटाव हो जाएगा, शत्रु बढ़ जाएंगे, प्रबल हो जाएंगे, वीर्यपात अचानक, स्वप्न दोष अचानक, वीर्य का क्षय, हस्तमैथुन इत्यादि की लत भी लग जाती है। रात रात भर लेकर के मोबाइल चलाया करते हैं, राहु की खराबी की निशानी है। ऐसे में आपको उपाय क्या करना चाहिए वो तो मैं बताऊंगा, लेकिन जो भी समस्याएं हैं पहले उनको समझ लें। बारहवें घर में बैठा हुआ राहु मातृपक्ष को देखेगा ना, तो मातृपक्ष को, मातृपक्ष ही नहीं है अकेला, ये आपका सुख है, आपका सुहृत और आपका सुख स्थान, वाहन, मकान, जायदाद संबंधी जब स्थितियां खराब हो, समझना बारहवें घर में राहु बैठा हुआ खराब कर रहा है। माँ बीमार हो जाए, आपको रात रात भर नींद ना आए। तो अब सप्तम दृष्टि से राहु छठे घर को देखेगा, पुनः वही बातें, रोग, ऋण, शत्रु प्रबल हो जाएंगे, पेट में गैस बनने लग जाएगी, ये सब समस्याएं आती हैं। अच्छा, कई लोग शीघ्र पतन के रोगी भी हो जाते हैं बारहवें घर में राहु होने से। और बारहवें घर में राहु होने से चित्त की वृत्ति भ्रमित हो जाती है, भूत प्रेत बाधा का भी हमने असर देखा है उनके ऊपर। जब ऐसा होता हो तो क्या करना चाहिए? कोशिश करें अपनी शिखा को, अगर शिखा है आपकी चोटी है तो शिखा को बांध के रखें और गंगा जल से 43 डेज स्नान, थोड़ा गंगा जल डालें किसी बर्तन में। ध्यान रखिए, बर्तन में पहले पानी नहीं डालना, पहले थोड़ा गंगा जल दो चार बूंद डालोगे और उसमें पानी डालोगे तो गंगा जल बन जाएगा। उससे स्नान करें, थोड़े से तिल डालने काले, उससे स्नान करें। ये तो हो गया स्नान जैसा उपाय, राहु को ठीक करेगा, चाचा ताया इस जितने भी हैं सब मजबूत हो जाएंगे। और जूते चप्पल ले लें, नीले काले मल्टी कलर ले सकते हैं, जुराबे ले सकते हैं, शॉक्स ले सकते हैं, वो किसी गरीब को दान कर दें। और छड़ी जो बुजुर्ग बुजुर्गों को लेकर चलने में आसानी से हो सकती है, वो दान कर दें, टोपी दान कर दें, आपके ऊपर छाया उतर जाएगी आपके ऊपर से राहु की। और अपने चाचा के साथ में उस वार में खास तौर से मिलकर के उनके पैर छुएं, बुआ के पैर छुएं, छोटी मामी से मिलकर के उनका आदर करें।
बढ़िया हो जाएगा। पुनः मेडिटेशन जरूर करें, क्योंकि एक दृष्टि जो है राहु की बारहवें घर में बैठ करके अष्टम स्थान पर जाएगी, तो मेडिटेशन ध्यान करेंगे तो आपका चित्त शांत हो जाएगा, मस्त हो जाएगा। और ध्यान भगवती दुर्गा का करें। गले में स्फटिक की माला पहनने से बड़ा लाभ होता है। स्फटिक का श्री यंत्र मंगा कर रख लीजिए अपने घर पे, और उस स्फटिक के श्री यंत्र को पानी में रख दीजिए थोड़ी देर। रखने के बाद वो पानी जल आप पान कर लीजिए। राहु आपके चित्त की भ्रांतियों को दूर कर देगा, भूत प्रेत बाधा को दूर कर देगा। पॉजिटिव रहें। कभी भी कोई भी ग्रह आपका बुरा तब तक नहीं कर सकता जब तक आपका चरित्र शुद्ध है, चित्त शुद्ध है, ईश्वर की भक्ति है, भजन है, बड़ों का आशीर्वाद है, तब तक कोई भी ग्रह आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जिस दिन आपका मन बड़ों का आदर करने से ऊब जाए, समझना आपका बुरा टाइम आ गया है, आपके ऊपर बुरे ग्रह आ गए हैं। बारहवां घर चूंकि शयन सुख है, पत्नी का सुख है, पत्नी बीमार हो जाएगी, अचानक दवाइयां आती रहेंगी, करंट लग जाएगा, आग से जलने का खतरा रहता है, तो ये सब उपाय आप करें। इस प्रकार से मैंने तीन पार्ट में राहु के तीन वीडियो दिए हैं, और एक गोचर ग्रह वालों के लिए तो रामबाण की तरह उपाय काम करेंगे। आगे हम इस वीडियो को यहाँ ज्यादा न ले जाएं, यहीं पर विराम दे दें। तो बारह घरों तक राहु का प्रभाव और राहु का उपाय जो मैंने वीडियो बना कर दिया, आप सारे वीडियो देखिएगा, ध्यानपूर्वक उन उपायों को करिएगा, बिल्कुल पॉजिटिव रहे। कोई भी ग्रह आपके ईश्वर के अनुग्रह होने के साथ जीवन में कोई बुरा नहीं कर सकता। ईश्वर के अनुग्रह की बड़ी आवश्यकता है। सत्संग करें, संतों का भजन सुने, संतों के वचन सुने, अधिकतर सरस्वती जी की उपासना करें, माँ भगवती दुर्गा के उन नामों का जप करें, 108 नामों का जप करें। गारंटी है आपके जीवन में खुशहाली आ जाएगी, कोई भी ग्रह आपके ऊपर बुरा असर नहीं करेगा। क्योंकि राहु के ठीक विपरीत केतु भी होता है, तो जब राहु खराब करेगा तो विपरीत होकर केतु भी खराब करेगा। चंद्रमा से 12 घरों तक राहु की इस वीडियो के बाद हम हालांकि अगले श्रृंखला को देंगे केतु। केतु चंद्रमा से 12 घरों में क्या फल देगा और उसका उपाय क्या है, हम आपको इस वीडियो में मिलेंगे आगे। तब तक आप सभी लोगों से विदा लेते हैं। पॉजिटिव रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें, सुखी रहें। जय श्री कृष्णा, प्रणाम, नमस्कार।